आज हम लोग करेंगे NeuronWriter का डिटेल्ड रिव्यू। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले हैं NeuronWriter के बारे में। यहाँ पर मैंने पहले भी ऑप्टिमाइजेशन रिलेटेड जो टूल्स होते हैं उसके रिव्यूज़ करे हैं, जैसे कि फ्रेस हो गया, मार्केट न्यूज़ हो गया, एआई कंटेंट जनरेशन के जो टूल्स होते हैं जैसे कि राइटर, उन सब के मैं यहाँ पे रिव्यूज़ कर चुका हूँ। आज हम लोग ऐसे ही एक और टूल की तरफ देखने वाले हैं जो कि है NeuronWriter. ये अभी appsumo पे Lifetime Deal के ऊपर है। Is it worth the money? Let's find out. So NeuronWriter है क्या? ये बेसिकली यहाँ पर दो चीज़ें कर, करता है। पहले तो एक content optimization में आपकी हेल्प करता है and second AI content generate भी ये करके देता है आपको आपके ब्लॉग्स के लिए। And let's go to their AppSumo deal जो अभी चल रही है, जो लाइफ टाइम पे ये डील चल रही है, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। ये अभी आ रही है एट प्रेजेंट डॉलर फिफ्टी नाइन पे, Lifetime Deal है एंड इसमें आपको मिल जाएंगे दो प्रोजेक्ट्स, 25 आर्टिकल्स और 15,000 क्रेडिट्स। अब प्रोजेक्ट्स क्या होते हैं, आर्टिकल्स क्या होते हैं, क्रेडिट्स क्या होते हैं, ये अभी मैं आपको आगे बताऊंगा। And you can get 60 day money back guarantee अगर आपको ये पसंद नहीं आता है तो। NeuronWriter यहाँ पे बहुत सारे फीचर्स को प्रोवाइड कराता है। जो मेरे फेवरेट है वो मैं आपको इस वीडियो में अभी लाइव डेमो दे करके बता दूंगा। एंड अगर आपको और डिटेल में जानना है तो उसके लिए एक ब्लॉग आर्टिकल है, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, वो आप जाके पढ़ सकते हैं फॉर डिटेल्ड रिव्यू। तो let's go to NeuronWriter. ये मैंने यहाँ पे लॉगिन कर लिया है। जैसे ही लॉगिन करोगे कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पर जो योर प्रोजेक्ट्स है, यहाँ पर हम लोग हमारे दो प्रोजेक्ट्स क्रिएट कर सकते हैं। जैसे मैं क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करूँगा, यहाँ पर आपको अपनी वेबसाइट का डोमेन नेम डालना है। तो यहाँ पर मेरा एक प्रोजेक्ट ऑलरेडी क्रिएटेड है, इसी को ही हम लोग एंटर करते हैं। एंड जैसे ही आप लोग यहाँ पर एंटर करोगे, ये जो न्यू क्वेरी है that is your one article. यहाँ पे 25 आर्टिकल्स पर मंथ है, तो जितनी आप लोग यहाँ पे क्वेरीज क्रिएट करोगे उतने में यहाँ पर आपके एक आर्टिकल कंज्यूम होते जाएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल अभी मेरे पास यहाँ पर मैंने 7 कंज्यूम कर लिए हैं already. Let's now go to new query. यहाँ पर आपको डाल देना अपना टारगेट कीवर्ड जिस पे आपको अपना आर्टिकल रैंक करवाना है। जैसे मेरा जो टारगेट कीवर्ड रहेगा वो रहेगा बेस्ट कॉफ़ी मेकर्स, ठीक है, यूएस में इंग्लिश, ठीक है। Let's start and it will take around a minute ये जो एक्शन है, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा एक्शन कंप्लीट हो चुका है एंड जो क्रेडिट्स हैं वो भी यहाँ पर मेरा एक कंज्यूम हो गया है आर्टिकल वाला। अब यहाँ पर हम लोग इसको ओपन करते हैं, best coffee makers, let's open this. इसके बाद हम हमसे पूछे कि कॉम्पिटिटर्स कौन कौन से हमें सिलेक्ट करने हैं। बाय डिफॉल्ट ये टॉप 10 कॉम्पिटिटर्स यहाँ से सिलेक्ट कर लेगा। अब मान लो कभी कभार ये ई कॉमर्स वाली वेबसाइट भी सिलेक्ट कर रहा है, तो आप ई कॉमर्स के अगेंस्ट डायरेक्टली कम्पीट नहीं कर रहे हो, तो अगर कोई ई कॉमर्स वाली वेबसाइट है तो उसको आप लोग अनचेक कर दो। एंड अगर वो रेलिवेंट है आपके नीश से, अगर वो वेबसाइट से मिला है तो उसको चेक ही रहने दो। फॉर एग्जांपल अगर कोई कोरा का आंसर है, अगर कोई रेडिट का आंसर है, तो उन सब का यहाँ से आप लोग अनचेक कर सकते हो।
तो अब हमें देता है यहाँ पर ऑप्शन सिलेक्ट करने के लिए। हम लोग अब क्लिक करेंगे नेक्स्ट के ऊपर। टॉप टेन यहाँ पे सिलेक्टेड है and this is the editor. कुछ एडिटर इनका इस तरीके से दिखता है। अब इसमें बहुत सारे फीचर्स है जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हम लोग जाते हैं, जो ऊपर जो आपको दिख रहा है ये तो नॉर्मल आपको एक टूल बार मिल जाती है फॉर्मेटिंग के लिए, देन अंडू रीडू, और ये जो है दिस इज़ कैरेक्टर्स के आपको कितने कैरेक्टर्स का यहाँ पर आर्टिकल लिखना चाहिए बेस्ड ऑन टॉप टेन कॉम्पिटिटर्स की उन्होंने कितना लिखा है, और उससे ये लोग एक मीडियन निकाल के बताते हैं कि हमें इतने कैरेक्टर्स का, इतने वर्ड्स का, sorry this is not characters this is words, इतने वर्ड्स का हमें आर्टिकल लिखना है। एंड जो हमारा स्कोर होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, score should be above sixty four. ये जो टॉप वन है, जो पहला जो आर्टिकल है उसका जो स्कोर है वो सिक्सटी फोर है। टॉप टेन आर्टिकल्स का अराउंड एवरेज स्कोर सिक्सटी फाइव है। तो हम हमें कोशिश करनी है कि हमारा स्कोर थोड़ा बड़ा रहे। स्कोर कैसे बढ़ेगा वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। एंड ये कितनी हेडिंग, कितनी, ये सब ये डेटा बता रहा है आपको। Then we have draft, let's go to draft. यहाँ पर हम लोग एक ड्राफ्ट क्रिएट कर सकते हैं। ड्राफ्ट मीन्स एक अपने आर्टिकल का स्ट्रक्चर क्रिएट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये आर्टिकल लेआउट है, तो जो दूसरे लोगों ने हेडिंग्स यूज़ करी है हम लोग उस हेडिंग से रिलेटेड हमारा एक स्ट्रक्चर क्रिएट कर सकते हैं इफ़ वी वांट. जैसे ये मैं प्लस करते जाऊंगा एंड मैं ये रिकमेंड करूंगा कि आप लोग डायरेक्टली ऐसा मत करो, क्योंकि एक तरीके से आप वही सेम चीज़ अपने आर्टिकल में भी डाल रहे हो जो पहले से कोई डाल चुका है। तो आप थोड़ा सा उसमें वेरिएशंस करो, यहाँ से इंस्पिरेशन ले लो, डायरेक्टली इसको कॉपी मत करो। एंड वही चीज़ यहाँ पर कॉपीराइट नोटिस में भी आई थिंक इन्होंने कही है कि don't directly copy it from it, just it's just for the inspiration. तो आप इंस्पिरेशन लो, क्वेश्चंस भी यहाँ पे आपको मिल जाएंगे, take some inspirations from them. तो यहाँ से आप लोग आर्टिकल लेआउट क्रिएट कर सकते हो। मेटा का यहाँ पर ऑप्शन है, मेटा टाइटल आपको क्या क्रिएट करना है। तो ये मुझे अच्छा लगा है कि टाइटल्स के यहाँ पे सजेशन दे देता है कि टाइटल्स में क्या क्या रख सकता हूँ जो दूसरे लोगों ने रखे हैं, उसके बेसिस पे यहाँ पर मैं कौन सा टाइटल रख सकता हूँ जो मुझे ज़्यादा सी टी आर मेरा बढ़ा सकता है, लाइक मैं कैसे स्टैंड आउट कर सकता हूँ इन टॉप टेन कॉम्पिटिटर्स के बीच में, क्या इसमें कॉमन है, क्या इसमें डिफरेंट है। तो ये आपको दे देता है, डिस्क्रिप्शंस बता देता है कि बाकी लोगों ने क्या लिखा है, उसके हिसाब से यहाँ पर आप भी लिख सकते हो। एंड देन ये कुछ कीवर्ड्स भी सजेस्ट कर देता है। तो ये था ड्राफ्ट। अभी हम लोग चलते हैं वापस back to our editor and अब यहाँ पर हम लोग करते हैं एक आर्टिकल को इंपोर्ट। तो अब जैसे ये एक आर्टिकल है, मैं इसको डायरेक्टली इंपोर्ट कर देता हूँ यहाँ पर। Now you can directly write it here. अगर आप लोग एक नया आर्टिकल स्क्रैच से लिख रहे हो तो आप लोग सीधे यहाँ पे आर्टिकल लिख सकते हो, उसको कॉपी पेस्ट कर सकते हो। मैं इस एग्जांपल के लिए यहाँ पर एक आर्टिकल को इंपोर्ट कर देता हूँ। ये आर्टिकल है, let's click on import and then ये हमारे पास आर्टिकल आ चुका है। इमेज को फिलहाल मैं हटा देता हूँ और कुछ चीज़ें हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली एक आर्टिकल यहाँ पर हमने इंपोर्ट कर लिया है। अब हमें ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आएगा जो content optimization वाला पार्ट है, इसका स्कोर है सिक्सटी थ्री एंड ये जो कीवर्ड्स हैं, ये कीवर्ड्स हमें आर्टिकल में इंक्लूड करने हैं if you want, if we want to increase the content score. तो ये आपको कीवर्ड सजेस्ट कर देता है। तो ये ऑन पेज SEO में आ जाता है कि आपको कौन कौन से कीवर्ड्स यहाँ पे इंक्लूड करने चाहिए।
एंड सिमेंटिक SEO भी बोलते हैं। तो जैसे प्रोग्रामेबल कॉफ़ी मेकर है, इसको इंक्लूड कर सकते हैं, ड्रिप मशीन को इंक्लूड कर सकते हैं। अब कभी कभार ये कुछ इररिलेवेंट कीवर्ड्स भी दे रहा है, for example keep coffee. Keep coffee ये क्यों दे रहा है अब I don't know, let's see कि लोग इसे कैसे यूज़ कर रहे हैं। And to keep coffee warm, keep coffee hot for long, तो ये कीवर्ड एक्चुअल में इसको नहीं देना चाहिए, फिर भी ये दे रहा है। तो आपको यहाँ पे बहुत सारे ऐसे कीवर्ड्स भी मिल जाएंगे इसमें। ये चीज़, ये मतलब ज़्यादा कीवर्ड्स देने के चक्कर में कभी कभार आपको लो क्वालिटी कीवर्ड्स भी दे देता है, जैसे मच कॉफ़ी। नीचे आते हैं तो best coffee makers, French press coffee, ठीक है, it's a good keyword, best overall. तो आपको कुछ कुछ कीवर्ड्स यहाँ पर इरेलीवेंट से भी मिल जाएंगे, बाकी बहुत सारे ऐसे भी कीवर्ड्स हैं जो रेलिवेंट है। तो ये सारे कीवर्ड्स को जैसे हम लोग यहाँ पे इंक्लूड करते जाएंगे उस तरीके से यहाँ पर हमारा स्कोर भी बढ़ता जाएगा। तो it is decent, not the best not the worst, अच्छा है फॉर द प्राइस। जो content optimization के लिए कीवर्ड्स दे रहा है it is good. Then it will give some ideas, questions जो हम लोग यहाँ पे इंक्लूड कर सकते हैं अपने आर्टिकल में। बेसिकली एफ ए क्यू के लिए, एफ ए क्यू में ये क्वेश्चंस को डाला जा सकता है। इसमें प्लस पे क्लिक करता हूँ, एक्सपैंड हो जाएगा ये। देन ये जो क्वेश्चन है it is coming from Google suggest, और कुछ यहाँ पे क्वेश्चंस नीचे रहेंगे जो आ रहे हैं कॉम्पिटिटर्स के कंटेंट को एनालाइज करके। तो you can get some question ideas. Then there are Y T videos, get YouTube video ideas. तो बेसिकली ये इस टॉपिक के ऊपर यहाँ पर एक सर्च रन कर देगा, एंड अगर आपको यहाँ से कोई अच्छा वीडियो लगता है तो फिर आप लोग उसको डाल सकते हो। तो ये था content optimization वाला पार्ट जो कि आपको मार्केट न्यूज़ और फ्रेज में भी मिल जाता है, लेकिन अब उस पर Lifetime Deal नहीं है। तो अभी Lifetime Deal इसके ऊपर चल रही है। एंड इसमें एक और चीज़ मिलती है, that is A I writing. A I writing क्या है, जो मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में फिफ्टीन थाउजेंड वर्ड्स आपको मिलते हैं। तो एक यहाँ पे मैं टाइटल डालता हूँ एच टू पे। तो ये जो टाइटल है मुझे इसके ऊपर एक पैराग्राफ लिखना है। तो ए आई कंटेंट राइटिंग ये चीज़ आपके लिए ऑटोमेटिकली कर देगी। G P T three based tool है इसके अंदर ऑलरेडी इंटीग्रेटेड। तो लेट्स सिलेक्ट दिस, एंड जैसे ही यहाँ पर आप लोग क्लिक करोगे, सिलेक्ट करोगे, ये आ जाएगा। ए आई स्टार्ट पैराग्राफ पे मैं क्लिक करता हूँ and it is going to generate G P T three based content. तो there are different type of coffees, ठीक है, different flavours, most popular beans are arabica and robusta. तो ये इसने दो दे दिए, मैं एक बार जनरेट अगेन करता हूँ, लेट्स सी कि हमें और क्या ऑप्शन दे रहा है ये। हर जनरेशन पे इसने काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया है, मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं दिखी कि ठीक है, इसने बता दिया है कि एक ये दो टॉप दो कॉफ़ी बीन्स के टाइप्स होते हैं, and the first one is this, second one is this, let's use text, and ये इस तरीके से आ गया है। हालांकि अगर इसमें फॉर्मेटिंग होती तो ज़्यादा अच्छा लगता, लेकिन एनीवेज टेक्स्ट जनरेशन इसका अच्छा है। और जो एक चीज़ मुझे इसमें अच्छी नहीं लगी वो एक और हम लोग करते हैं, how much should I spend on coffee maker, ठीक है, इस पर भी मैं एक बार करके देखता हूँ। ये start paragraph, let's see what we get.
ये थोड़ा डिफिकल्ट होगा आई थिंक, क्योंकि ठीक है, you can find a decent coffee maker for around dollar twenty, high model cost. हाँ ठीक है, इसने अच्छे से आंसर दे दिया, मतलब जिस तरीके से मैंने उससे पूछा था उसने अपने हिसाब से आंसर दे दिया है। तो इसमें ये चीज़ मुझे पहले नहीं पता था कि ये मेरे कितने क्रेडिट्स पहले कंज्यूम करेगा। तो ये चीज़ मुझे इसकी अच्छी नहीं लगी कि जब मैं रन कर रहा हूँ, रन करने से पहले अगर ये मुझे बता दे कि अप्रॉक्स इतने क्रेडिट्स आपके इस क्वेरी के लिए यूज़ होंगे तो वो ज़्यादा अच्छा रहता। और इसके बाद भी ये मुझे ये नहीं बता रहा है कि मैंने कितने क्रेडिट्स यहाँ पर यूज़ किए हैं। इसके बाद ये बस मुझे ये बता रहा है कि टोटल क्रेडिट्स मैंने अराउंड यहाँ पे थ्री थाउजेंड यूज़ कर लिए हैं। तो ये तो बताओ कि मैंने इस क्वेरी के लिए कितने क्रेडिट्स यूज़ करे हैं। तो ये इसके मेन फीचर्स थे। अब यहाँ पर और भी बहुत सारे फीचर्स हैं जिसके लिए डिटेल्ड आर्टिकल आपको नीचे मिल जाएगा। If you want to check that out you can go and read that. Main features ये थे। कस्टमर सपोर्ट की बात करूँ तो इसके कस्टमर सपोर्ट में एट प्रेजेंट मेनली यहाँ पर फाउंडर ही है अभी इनके, तो क्योंकि नया टूल है they are just checking it out. तो अभी यहाँ पर आपको कस्टमर सपोर्ट अच्छा मिलेगा। Live chat support and email support दोनों अवेलेबल है। लाइव चैट सपोर्ट एकदम इंस्टेंट नहीं है, कभी कभार एक घंटे तक ये टाइम ले लेते हैं। Talking about the road map, ये रहा इनका road map. Let's look at the road map कि अभी इनका प्लान क्या है। ये इनके कुछ है और जो मुझे सबसे अच्छा लग रहा है, जो फीचर्स जो अभी अपकमिंग मंथ में आने वाले हैं, जो प्लान्ड है, वो है question answers from other sources, Quora, Reddit, वो काफ़ी अच्छे लगते हैं मुझे। सेकेंड इज़ प्लेगरिज्म चेकर। अब ये कितना अच्छा रहेगा वो क्वेश्चन हमेशा रहेगा, बट प्लेगरिज्म चेकर होना चाहिए। अगर आपके पास एआई कंटेंट जनरेटर है तो प्लेगरिज्म चेकर होना चाहिए, ताकि मैं ये चेक कर पाऊँ कि कितना प्लेगरिज्म है। पता चला मैंने एआई जनरेटेड कंटेंट यूज़ कर लिया अपने आर्टिकल्स में एंड वो काफ़ी प्लेजराइज्ड है, तो I will get a penalty. अब अगर मैं इसके प्रोज के बारे में बात करूँ तो जो सबसे पहला प्रो है वो है इसका एआई कंटेंट जनरेशन। वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा है, मीन्स उसको फाइन ट्यून किया गया है सिर्फ ब्लॉगिंग पर्पज़ के लिए। तो AI content generation is good. Second, जिस प्राइस पॉइंट पे अभी मिल रहा है it's a good affordable option. Lifetime deal है, डॉलर फिफ्टी नाइन में आपको content optimization के लिए भी मिल रहा है, twenty five articles you can do, and AI content generation के लिए फिफ्टीन थाउजेंड वर्ड्स भी पर मंथ मिल रहे हैं आपको। थर्ड इज जो उसका रोड मैप है वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। प्लेगरिज्म चेकर आ रहा है and question answers from other sources, it is good. Cons की बात करूँ तो जो इसका इंटरफेस है वो मुझे थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लगा है, मीन्स मॉडर्न है, फास्ट है, लेकिन क्योंकि इसमें इतने सारे फीचर्स हैं तो उसकी वजह से थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो जाता है कभी कभार। Specially for beginners it can be overwhelming, लेकिन एक बार जब आप इसको यूज़ करना स्टार्ट कर दोगे तो आ जाएगा, मतलब सीख जाओगे, लेकिन थोड़ा सा इसको और ईजी किया जा सकता था in my opinion. Second is credit consumption की यहाँ पे वार्निंग नहीं देते हैं ये लोग। जैसे कि मैंने पहले बताया कि अगर मैं कुछ एआई कंटेंट जनरेट क्रिएट कर रहा हूँ तो मुझे बताओ कि उसमें कितने क्रेडिट्स यहाँ पर आप यूज़ करने वाले हो, या फिर उसको जब कंप्लीट कर लिया तब मुझे बता दो कि आपने उसमें कितने क्रेडिट्स यहाँ पर कंज्यूम कर लिए हैं। Now coming on to the bottom line, अगर अभी तक आपके पास यहाँ पर फ्रेज या मार्केट म्यूज़ नहीं है या कोई भी ऐसा टूल नहीं है और आप कंटेंट लिख रहे हो ऑनलाइन, कंटेंट राइटर हो, ब्लॉगर हो, तो get this tool life time के ऊपर ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। या फिर आपको कोई ऐसा टूल चाहिए जो कंटेंट ऑप्टिमाइज भी करे और एआई राइटिंग भी आपको करके दे, तो भी NeuronWriter एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है।
अगर पहले से आपके पास कोई टूल्स है तो you can skip this one, नहीं है तो you should get it. So that is it for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा for more interesting videos, and I will see you guys in the next one. Good bye.